My lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. So अब हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं अपना mirror formula एंड जो हमारा magnification है और उसके क्या यूज है, कैसे वो क्वेश्चंस में यूज होते हैं वो समझेंगे। सो mirror formula की बात करें, ये आपके पास सामने फॉर्मूला लिखा है one upon F equals to one upon V plus one upon U. अब एफ क्या होता है, अभी जब हमने टेबल डिस्कस किया था उसमें देखा था एफ होता है हमारी फोकल लेंथ। तो यहाँ पे लिखा है F is focal length, then V हमारा होता है इमेज का डिस्टेंस और यू हमारा होता है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। तो हमें ये वाला फॉर्मूला याद करना है, one upon F equals to one upon U plus one upon V. ठीक है, इसको आगे पीछे कर सकते हैं क्योंकि प्लस है। चलो अब ये तो हो गया फॉर्मूला, जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे ये फॉर्मूला यूज करेंगे। अब बात करते हैं magnification. तो magnification एक तो क्या है उसका फॉर्मूला और उसके क्या यूजेस हैं। तो magnification अगर आपको निकालना है तो उसका फॉर्मूला होता है हाइट ऑफ इमेज अपॉन में हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। इमेज की क्या हाइट है उसको डिवाइड कर दो ऑब्जेक्ट की हाइट से, या फिर अगर आपको एच आई और एच ओ नहीं दे रखा तो हम यूज करते हैं formula minus V upon U. ये चीजें हमारी यूज होती है। अब अगर आपको क्वेश्चन में magnification आप निकाल रहे हो, क्यों निकाल रहे हो, क्या फायदा है, यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा नेचर बताओ। तो जब भी आपको यहाँ पे नेचर बताना होगा तो उस केस में हमारा ये होगा, क्योंकि magnification से हमें पता चल जाएगा इमेज रियल है या वर्चुअल है, या इमेज एनलार्ज होगी या डिमिनिश्ड होगी, वो हमें magnification से पता चलेगा। देखो जरा, if M is negative image is real. अब ये चीज बहुत सिंपल है, एम अगर आपके वैसे चाहो तो आप यो याद कर सकते हो कि हाँ अगर नेगेटिव आया तो वो रहेगा, बट एक्चुअल में इसके पीछे क्या लॉजिक है। तो अगर आपका magnification नेगेटिव आए, magnification नेगेटिव आने से हम क्या यहाँ पे जज कर सकते हैं कि इस साइड पे है नेगेटिव, मतलब इधर। अगर हम कन्वेक्स की या कनकेव मिरर की बात करें, दोनों ही केसेस में ये पार्ट होता है हमारा रियल जहां इमेज बनती है, क्योंकि ये फ्रंट ऑफ द मिरर है। राइट साइड मतलब वर्चुअल इमेज, यहाँ हम कर सकते हैं behind the mirror. So left side पे अगर वो है तो वो इमेज रियल होगी। सो जब भी आपका एम नेगेटिव है दैट मींस वो रियल होगा। लेफ्ट बोला ना मैंने, राइट ना बोल दिया, समझ आना, ये लेफ्ट है विच मींस रियल इमेज बन रही है क्योंकि वो मिरर के सामने बन रही है। इसी तरह से अगर एम आपका पॉजिटिव आ रहा है, पॉजिटिव मतलब इस तरफ को जा रहा है, दैट मीन्स इमेज जो हमारी बन रही है वो कहाँ बन रही है, मिरर के पीछे, विच आर वर्चुअल इमेज। तो वहां से ये वर्चुअल हो गया। नेक्स्ट है जी, if H I equals to H O then M equals to one. Obviously यार अगर हाइट ऑफ इमेज भी सिक्स है और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट भी सिक्स है, दोनों कैंसिल आउट होके वन आ गया हमारे पास। मतलब इमेज का साइज अगर आपके पास मान लो ये एम इक्वल्स टू वन है, इसका क्या मतलब है कि आपका ऑब्जेक्ट का साइज और आपका जो इमेज का साइज मतलब हाइट है वो दोनों सेम होगी। ठीक है, इसी तरीके से अगर हमारा इमेज का जो हाइट है वो ऑब्जेक्ट की हाइट से बड़ी है, अब इमेज अगर सिक्स है और ऑब्जेक्ट आपका टू है, सो, इस केस में हमें दिख रहा है इमेज का साइज बड़ा है, मतलब एनलार्ज्ड है। लेकिन आपके पास अगर ये सिक्स और टू नहीं दे रखे, लेकिन ये पता चल गया कि एम जो है हमारा वो ग्रेटर देन वन है, तो हम कह सकते हैं हाँ भाई इमेज एनलार्ज होगी। और इसी का वाइसा वर्सा अगर हमारे पास एम जो आया है वो लेस देन वन आया तो हम कह देंगे भाई इमेज छोटी बनेगी, डिमिनिश्ड होगी। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ तक। बाकी ये जितनी भी चीजें, ये सेशन और इसके पीछे वाला सेशन जब आप न्यूमेरिकल्स करोगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा। Now without wasting any time numericals पे आ जाते हैं, but in the next video. So I will see you all in the next video. Then take care and bye bye.